जिन गेंदबाजों पर था पाकिस्तान को बड़ा घमंड, एशिया कप और वर्ल्ड कप जीतने का देख रहे थे सपना। एक अकेले गुरबाज ने बिगाड़ दी सबकी लाइन लेंथ, ऐसी की कुटाई की हीरो से जीरो हो गए हारिस रऊफ। शाहीन अफरीदी और नसीम शाह भी हो गए फेल। चौथा चौके और तीन छक्कों से लिख दिया इतिहास। एशिया कप से पहले अपनी गेंदबाजी पर नाज करने वाली पाकिस्तान टीम का घमंड मिट्टी में मिल गया है। अफगानिस्तान के एक अकेले बैटर ने ऐसा गदर काटा कि पूरे पाकिस्तानी गेंदबाज पनाह मांगते दिखे। नाम है रहमानुल्लाह गुरबाज। इस बैटर ने क्या शाहीन अफरीदी, क्या हारिस रऊफ, क्या नसीम शाह, सबके पानी भर दिया। पहले मैच में पाँच विकेट लेकर उनसठ रन पर अफगानिस्तान टीम को ऑल आउट करने वाले हारिस रऊफ की दूसरे मैच में खिड़की बंद गई। पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच जारी तीन मैचों की वनडे सीरीज का दूसरा मुकाबला 24 अगस्त को हम्बनटोटा में खेला गया। इस रोमांचक मुकाबले में अफगानिस्तान के दोनों सलामी बल्लेबाज अलग ही अंदाज में नजर आए। खासकर 21 साल के युवा विकेटकीपर सलामी बल्लेबाज रहमानुल्लाह गुरबाज ने पारी का आगाज करते हुए अपने वनडे करियर का पांचवां शतक पूरा कर लिया। उन्होंने अपनी टीम के लिए एक सौ इक्यावन गेंदों पर एक सौ इक्यावन रनों की पारी खेली। इस दौरान उनके बल्ले से चौदह चौके और तीन शानदार छक्के निकले। गुरबाज ने दूसरे वनडे मुकाबले में पाकिस्तान के लगभग सभी गेंदबाज को अपना जमकर निशाना बनाया, लेकिन हारिस रऊफ के खिलाफ कुछ ज्यादा ही आक्रामक नजर आए। मानो ऐसा लग रहा हो कि पिछले मैच की वो टीस निकाल रहे हो। रऊफ के खिलाफ उनकी आक्रामकता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि पाकिस्तान के लिए सैंतीसवां ओवर डालने आए उनतीस वर्षीय गेंदबाज के ओवर में उन्होंने चार लगातार चौके जड़ डाले। गुरबाज ने रऊफ के इस ओवर की दूसरी, तीसरी, चौथी और पांचवी गेंद को सीमा रेखा के बाहर भेजा। अफगान बल्लेबाज इस ओवर में कुल अठारह रन बनाने में कामयाब रहा। पहले वनडे में अफगानिस्तान के खिलाफ मिली जीत में हारिस रऊफ का अहम योगदान था। उन्होंने अपनी टीम के लिए इस मुकाबले में कहर बरपाती गेंदबाजी करते हुए कुल छह दशमलव दो ओवर किए थे। इसमें अठारह रन खर्च करते हुए उन्होंने पांच विकेट लिए थे। इस उम्दा प्रदर्शन के लिए उन्हें मैन ऑफ द मैच भी चुना गया था। दूसरे वनडे में अफगान बल्लेबाजों ने रऊफ की जमकर खबर ली। कुल सात ओवरों की गेंदबाजी की है। इस बीच उन्होंने छह दशमलव आठ पांच की बेहद ही खराब इकोनॉमी से बिना किसी सफलता के अड़तालीस रन लुटा दिए। आपको बता दें, पाकिस्तान इन्हीं तीन गेंदबाजों के नाम से विपक्षी टीमों में खौफ पैदा करना चाहता है। एशिया कप से पहले पाकिस्तान के गेंदबाजों ने अफगानिस्तान के खिलाफ पहले मैच में जो माहौल बनाया था वो अकेले अफगानिस्तान के गुरबाज ने मिट्टी में मिला दिया। मैच में गुरबाज के साथ इब्राहिम जादरान ने शानदार बल्लेबाजी की। उन्होंने 101 गेंदों पर 80 रनों का अहम योगदान दिया। एक समय पाकिस्तान के लिए इतना कठिन आ गया था कि तीन तीन दिग्गज गेंदबाजों की मौजूदगी के बाद भी उनतालीस ओवर में दो सौ सत्ताईस के स्कोर पर पाकिस्तान एक भी विकेट नहीं चटका पाई थी। दोनों छोर से पाकिस्तानी गेंदबाजों को पसीने आ गए थे। इस बात से अंदाजा लगाया जा सकता है कि जिस गेंदबाजी पर पाकिस्तान की टीम को बड़ा घमंड है, उसमें दोनों ओपनर ने चकनाचूर कर दिया। अब एशिया कप में इसका असर दिखाई देगा। एशिया कप में पाकिस्तान का पहला मुकाबला इंडिया से होगा। टीम इंडिया अपने विशेष कैंप में इस मैच की तैयारी में जुटी है। माना जा रहा है कि एशिया कप में पाकिस्तान के साथ टीम इंडिया के दो मुकाबले और हो सकते हैं। हालांकि ये दोनों टीमों की जीत और हार पर निर्भर करेगा। हालांकि गुरुवार का मैच देखकर भारतीय खेमे ने राहत की सांस ली है, तो वहीं पाकिस्तान टीम अपनी गेंदबाजी को लेकर चिंतित हो उठी है।